हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस ललीगा के मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा एफसी बार्सिलोना वर्सेस विलारियाल के बीच। तो बार्सिलोना आप जानते हैं ललीगा का one of the best club माना जाता है, बट ये वाला सीजन इनका बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं जा रहा। ऑल दो थर्ड स्पॉट में जरूर है, बट अभी जो टॉप टू में टीम है जिरोना और रियल मैड्रिड, वो इनके थोड़ा आगे निकल चुकी है बिकॉज इनकी रिसेंट फॉर्म इनकंसिस्टेंट रही है। अगर आप देखेंगे थर्ड में ट्वेंटी मैचेस में इनके 44 पॉइंट है, 40 इन्होंने गोल स्कोर किया और 24 गोल कंसीड किए हैं। वहीं जो विलारियाल है उनका भी ये वाला सीजन बहुत खराब गया। जनरली विलारियाल टॉप सिक्स सेवन टीम्स में काउंट होती है ललीगा में, लेकिन ये सीजन उन्होंने बहुत खराब खेला भी है। फोर्टीन स्पॉट में ट्वेंटी वन मैचेस में सिर्फ ट्वेंटी उनके पॉइंट हैं, ट्वेंटी एट उन्होंने गोल मारे और काफी ज्यादा 42 गोल कंसीड भी कर दिए। एक तरफ बार्सिलोना खराब खेल रही है, लेकिन दूसरी तरफ जो इनका अपोनेंट है विलारियाल वो और भी ज्यादा खराब खेल रहे हैं। तो देखा जाए दो ऐसी टीम के बीच मैच है जो रिसेंटली उतना अच्छा नहीं खेल रही। अब मैं आपको दोनों का एक बार प्रीवियस रिजल्ट दिखा देता हूं। तो बार्सिलोना ने अपने लास्ट ललीगा मैच में फोर टू से बेटिस को हराया था। फेरन टोरेस की इस मैच में हैट्रिक आई थी, फिलिक्स का एक गोल आया था, पेड्री, फेरन टोरेस और यमाल का एक एक असिस्ट भी था। वहीं विलारियाल ने अपने लास्ट ललीगा मैच में एक वन वन का ड्रॉ खेला था मैरोका के अगेंस्ट, जो एक गोल आया था सोलोत ने मारा और बैना का असिस्ट आया था। फिलहाल इस वाले मैच की बात की जाए, ऑल दो दोनों की फॉर्म खराब है, बट बारसा अपने घर में खेल लिया है और ओवरऑल तो बारसा विलारियाल से अच्छा ही फुटबॉल खेल लिया है, क्वालिटी में भी वो बेटर टीम है। तो इसे देखते हुए मैं यहाँ पे बारसा को ही बैक करके अपनी टीम बनाने वाला हूँ। अब गाइस सबसे मेन चीज, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम में अपडेट होगी वो आपको हमारे Telegram Channel में मिलेगी। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम आते हैं डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे और पहले स्टार्ट करते हैं फेवरेट्स बारसा से। तो ये फेवरेट हैं, अभी मैं इनके मैक्सिमम यानी कि मैं सेवन प्लेयर बारसा के पिक करने वाला हूं। तो बारसा की प्रोबेबल लाइन पर नजर डालते हैं। इनाकी पेनिया होने वाले हैं इनके गोलकीपर, चार इनके डिफेंडर होंगे कुंडे, अराउओ, कुबारसी और कैंसेलो। अब जो कुबारसी है ये इनके यंगस्टर है, सिक्सटीन सेवनटीन ईयर ओल्ड है, इनको मौका मिलने वाला है आज के मैच में। फिलहाल इस मैच में अगर दोनों में किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा वो मैं बारसा को करूंगा, तो मैं मैक्सिमम डिफेंडर बारसा की पिक करके चल रहा हूं। अभी के लिए मैं चारों तो नहीं ले जा रहा हूं, मैं चार में कोई तीन पिक कर रहा हूं और जो मेरी टॉप थ्री चॉइस है वो है कैंसलो, अराउओ एंड कुंडे। मैं कुबारसी को ड्रॉप कर रहा हूँ बिकॉज यंगस्टर है, अभी बहुत ज्यादा नहीं खेला, मिनट्स भी अच्छे नहीं है, इस वजह से मैं इनको ड्रॉप कर रहा हूँ। कैंसलो जो है एक इंजरी से कमबैक कर रहे हैं, वैसे प्लेयर वर्ल्ड क्लास है आप जानते हैं, अटैकिंग वाइज भी डिफेंसिव भी करते हैं, और अराउओ कुंडे तो बेस्ट डिफेंडर माने जाते हैं बारसा के, दोनों हेडर में भी सॉलिड और डिफेंसिव वाइज भी अच्छे हैं। तो अभी के लिए मैंने कैंसलो, अराउओ और कुंडे पिक किया। मैं अभी के लिए कुबारसी जो इनका फोर्थ डिफेंडर है उनको ड्रॉप कर रहा हूँ।
मिडफील्ड में मैं गुंडगॉन को गारंटीड पिक करूंगा, एक गोल स्कोरिंग मिडफील्डर है, रिसेंट फॉर्म भी काफी अच्छी चल रही है। बाकी अभी के लिए मैंने पेड्री और फ्रेंकी डियोंग दोनों को इग्नोर किया। पेड्री ऑल्दो जब से इंजरी से कमबैक किया बहुत ज्यादा खास नहीं किया, लास्ट मैच में असिस्ट जरूर आ गया था, बट अभी मैं इग्नोर कर रहा हूँ, इनसे बेटर ऑप्शन मिल लेते हैं। फ्रेंकी डियोंग एक ऐसे प्लेयर है जिनके बिना गोल असिस्ट के तीस पैंतीस कभी कभी तो चालीस पॉइंट भी आ जाते हैं, बट अभी के लिए टीम कुछ ऐसी बननी थी, मैं इनको भी इग्नोर कर रहा हूँ। मैं मिडफील्ड में सिर्फ गुंडगॉन ले रहा हूँ, अभी मैं पेड्री और डियोंग दोनों को इग्नोर कर रहा हूँ, और दूसरा मैं यमाल को ले रहा हूँ जो मिडफील्ड में लिस्टेड है, लेकिन रिसेंट गोल स्कोरिंग फॉर्म काफी अच्छी है, तो मैंने अभी के लिए लमीन यमाल को भी लेके गया हूँ। बट अगर आपको लगता है यमाल का गोल असिस्ट नहीं आएगा, सिंपली आप इनको हटा के फ्रेंकी डियोंग ले सकते हैं, क्योंकि ये बिना गोल असिस्ट के ज्यादा पॉइंट नहीं देने वाले। बट अभी के लिए मैं यहाँ पे रमाल को भी लेके गया हूँ। फॉरवर्ड में लेवेंडोस्की, फेरन टोरेस दोनों मस्ट पिक हैं, दोनों की रिसेंट फॉर्म सुधरी है, दोनों अच्छी टच में नजर आ रहे हैं। लेवेंडोस्की तो पेनल्टी भी लेंगे और ये दोनों ही सीवीसी के भी टॉप ऑप्शन रहने वाले हैं। तो ये एफसी बार्सिलोना की इलेवन थी। अभी मैंने टोटल सेवन प्लेयर पिक किए, मैं तीन डिफेंडर ले गया हूँ, कैंसलो, अराउहो और कुंडे। इसके अलावा मैं गुंडगॉन, यमाल, लेवेंडोस्की और फेरन टोरेस को पिक करके गया हूँ। बाकी जो इनकी पेनल्टी और लेवेंडोस्की लेंगे, और ये अभी तक के बारसा के सीजन के ला लीगा के स्टेट हैं, आप ये स्टेट देख सकते हैं। अपोनेंट की बात करने से पहले एक चीज फिर से रिमाइंड दिला रहा हूँ, इस मैच की फाइनल टीम में अपडेट जो भी होगी वो आपको हमारे Telegram Channel में मिलेगी। तो Telegram Channel का लिंक आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम बात करते हैं अपोनेंट विलेरियल की। तो जॉर्जेंसन होने वाले हैं इनके गोलकीपर। मेरे अकॉर्डिंग बारसा अपने घर में ज्यादा अटैक करेगी, तो मैं गोलकीपर जॉर्जेंसन ले रहा हूं। चार इनके डिफेंडर हैं, किको फेमिनिया, एरिक बाई, कुएनका और एल्बर्टो मोरेनो। फिलहाल मैं यहाँ से एक डिफेंडर ले आ रहा हूँ, लेकिन अगर आपको लगता है इनकी थ्रेशिंग होगी तो आप इनके सारे डिफेंडर स्किप भी कर सकते हैं। बट अभी के लिए जो मेरी नंबर वन चॉइस है वो इनके लेफ्ट बैक एल्बर्टो मोरेनो, जो फॉर्मर लिवरपूल प्लेयर हैं, अटैकिंग वाइज भी है बहुत अच्छा और डिफेंसिव भी कर लेते हैं, इस वजह से मैं इनको भी कर रहा हूँ। आपको इनको नहीं लेना तो आप राइट बैक फेमिनिया भी ले सकते हैं, ये भी डिफेंसिव अटैकिंग वाइज अच्छे हैं। बट अभी के लिए मैंने सिर्फ मोरेनो को पिक किया और मैं बाकी तीनों डिफेंडर को इग्नोर कर रहा हूँ। मिडफील्ड में राइट मिडफील्ड में खेलेंगे एकोमाच, जो एक बारसा की अकेडमी से निकला प्लेयर है, विलारियाल के लिए खेलता है, ऑल्दो बहुत ज़्यादा खास किया नहीं है, लेकिन अपने प्रीवियस क्लब के अगेंस्ट में भी एक्स्ट्रा मोटिवेटेड हो, कुछ कर दे तो पढ़ लेना है, अल्बर्टो मोरेनो वाले प्लेस में इन पे ले सकते हैं। बट अभी मैं इग्नोर कर रहा हूँ और मैं अभी कोकलेन और कोमेसाना दोनों को भी इग्नोर कर रहा हूँ। ऑल्दो ये दोनों डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं, लेकिन इनसे बेटर ऑप्शन मिल लेते तो मैं इन दोनों को भी इग्नोर कर रहा हूँ। अभी मेरा जो दूसरा प्लेयर है मिडफील्ड में, सॉरी जो पहला प्लेयर है मिडफील्ड में वो है बयना। बयना एक ऐसा प्लेयर है जो गोल असिस्ट भी कर सकता है और डिफेंसिव भी करता है, ऑलरेडी छह असिस्ट कर चुके हैं, तो मैं अभी के लिए बयना को भी लेके गया हूँ। फॉरवर्ड में आपको जेरार्ड मोरेनो और सोरलोथ दोनों मिलेंगे, दोनों अच्छे टच में है।
नौ गोल मोरेनो के, आठ गोल सोल्लोत के हैं, बट मैं जेरार्ड मोरेनो के साथ जा रहा हूँ जो ज़्यादा कंसिस्टेंट है और जो पेनल्टी भी लेंगे। और दूसरा, इन दोनों को हम एक साथ पिक नहीं कर पाएंगे क्योंकि फॉरवर्ड में ऑलरेडी मैं दो बारसा से प्लेयर पिक कर चुका हूँ। तो अभी के लिए मैं जेरार्ड मोरेनो ले रहा हूँ और मैं सोरलोत को इग्नोर कर रहा हूँ। तो ये विलारियाल की इलेवन थी। अभी मैंने टोटल चार प्लेयर यहाँ से लिए। मैं गोलकीपर जॉर्जेंसन ले गया, डिफेंस से मैं मोरेनो ले गया और मैं बयना और जेरार्ड मोरेनो को पिक करके गया हूँ। बाकी पेनाल्टी जेरार्ड मोरेनो लेंगे। और ये अभी तक के विलारियाल के सीजन के ललीगा के स्टेट है, आप ये स्टेट देख सकते हैं। अब आ जाते हैं मेरी इस मैच की prediction में। तो मैं एक clear cut two one Barca victory के साथ जा रहा हूं। तो अभी ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने जॉर्जेंसन लिया विलारियाल से और उनके एक डिफेंडर एल्बर्टो मोरेनो लिए। मैंने तीन बारसा के डिफेंडर लिए, कुंडे, कैंसल और अराउओ। मिडफील्ड में मैंने गुंडगॉन और यमाल बारसा से लिया और वहां से बयना लिया। फॉरवर्ड में मैंने वहां से विलारियाल से जेरार्ड मोरेनो लिया और बारसा से मैंने लेवेंडोस्की और फेरन टोरेस को पिक किया है। अब यहाँ पे एक रिस्की पिक है, वो है यमाल, क्योंकि ये अगर गोल असिस्ट नहीं करेगा ज़्यादा पॉइंट नहीं देगा। अगर आपको लगता है फ्लॉप होगा तो आप यमाल हटा के मिडफील्ड में सेफ जाना है, फ्रेंकी डियोंग ले सकते हैं। हल्का सा और रिस्क लेना है तो आप पेड्री पे भी पॉइंट ले सकते हैं। दूसरा, अगर आपको मिडफील्ड में भी आपको डिफेंस में एल्बर्टो मोरेनो पे भरोसा नहीं है तो आप इनके वाले प्लेसमेंट के राइट बैक फेमिनिया या मिडफील्ड में कोकलिन या कोमेसाना में किसी एक मिडफील्डर के साथ भी जा सकते हैं। कैप्टनसी मैंने Lewandowski, vice captaincy Ferran Torres को दिया है। आप इसका रिवर्स भी कर सकते हैं, दोनों अच्छी फॉर्म में है। बाकी गुंडगॉन को भी आप अपना वीसी कर सकते हैं। तो अभी ये मेरी डेमो रफ टीम थी। अपडेटेड जो भी फाइनल टीम होगी वो आपको हमारे Telegram Channel में मिलेगी। तो Telegram Channel का लिंक आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए।